दस कदम आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ चांदनी धहवन कानपूर से बड़ी खबर मिल रही है DCP Central को फोन पर धमकी ये बड़ी खबर स्वरूप नगर में मुकदमा दर्च हुआ है IPS प्रमोद कुमार है DCP Central विवादि संपत्ती को सीज करने के आदेश के बाद ये धमकी दी गई है ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं कानपूर से जहां पर DCP Central को फोन पर धमकी मिली है सायोगी अमित हमारे साथ पोन लाइन पर जुड़ गए हैं उनके पक्ष में किया जाए जिससों इनकार कर देते हैं और उसके बाद से शुरू होता है फोन करने का सलसला इसी पकड़ी में एक अधिवक्ता जो अपने आपको बताया जा रहा है उसके बाद रहाना अधिकारी कारे है आपको पुलिस के पासी है और उन्हें अपने अधिकारीं को दिया इन सबके बीच सरुब नगर में जब यह मामला सामने आता है तो पेशकार और वहां जो प्यारों निमें हरकाम मच जाता है और अचानक वो नमबर सुचाफ हो जाता है जिसके बार उस नमबर को ट्रेस कराया जाता है जिसके आधर पर पुलिस आगे जुट गई इन सब के बीच पेशकार ने सरूप नगर आने में एक F.I.R. दर्ज कराई है जिसके बार पुलिस इसमें ढूंती रही कि ये लोकेशन किस फोन की किस टावर से रेटे क्योंकि देर रात का पूरा मामला था अब पुलिस की दो टीमें लगाई गई ये जानने का प्रयास की रहा कि आखिर कौन है जो पुलिस को खुली चोनोती दे रहा है बहुत शुक्रिया इस पुरी जानकारी के लिए अमित लगनों से बड़ी खबर मिल रही है IPS मंजिल सैनी को मिली है क्लीन चिट श्रवर साहू हत्याकांट से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है सुरक्षा देने में लापरवाही का आरोप लगा था एनेज़्यी में डी आईजी हैं मंजिल सैनी ये पड़ी खबर में आपको बता रहे हैं लख्मों से मल रही है जहां पर IPS मंजिल सैनी को क्लीन चिट मिले है श्रवर साहू हत्याकांट से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला बताया जा रहा है आरोप ये लगा था कि सुरक्षा देने में लापरवाही का आरोप लगा था और अब बताया जा रहा है कि एनेज़्यी में डी आईजी हैं मंजिल सैनी बागपत से बड़ी खबर मल रही है गड़े में ढूबने से दो बच्चों की मौत हो गई है हाईवे निर्मार के दोरान बने गठे में नहाते नहाने के लिए उत्रे थे ये दोनों गठे में बनी दलदल में फसने पर जूबे हैं बच्चे बड़ोत को तुवारी श्वेत्र के लोडा गाओं के निकट की पूरी घटना बताई जा रही है और परिवार में कोहरा मचा हुआ है परिवार का रोरो कर बुरा हाल है क्योंकि गठे में डूबने से दो बच्चों की मौत हो गई है बताया जा रहे कि ये जो बच्चे हैं वो नहाने के लिए उत्रे हुए थे लेकिन इसी दोरान ये बड़ा हादसा हुआ है बताया जा रहा कि बड़ोत को तवारी श्रेतर के लोडा गाओ के पास की पूरी खटना बतायी जा रही है जहां पर गठे में बनी डलदल में ये दोनों बच्चे जो हैं वो टूब कें और ढूबने की वज़़े से दोनों बच्चों की मौत हो गई है हाईवी निर्मार के दोरां जो गठे बने थे उसमें ये बच्चे नहाने के लिए उत्रे थे और इसी दोरां वह दलदल में फस रहते हैं और दो बच्चों की मौत हो गई है तो बताते चलें आपको दो बच्चे गठे में आपको बतारी जो दलदल था उसमें फस गया है और पसने की वज़े से दो बच्चों की मौत हो गई है परिवार का रो रूकर बुरा हाल है शहजाद सयोगी वारे साथ जुड़े हैं शहजाद क्या जानकारी मिल पारी है देखे बुड़ोत कोतवाली चेतर की गठना है जहां पानी के गड़े में डूबने से जो दो बच्चे से उनकी दरजना मौत हो गई है मोगे पर पहुंचे परी जुनों ने और पुलिस ने सब को बार निकाला है और पीम के लिए बिजवा दिया है यह जो दोनों बच्चे थे एकोनोमी कोरिडोर जो हाईवी बन रहा है उसके निर्मान के दोरान गड़े बने हो गए है लकणों में स्यम योगी आधतरात ने आज जनता दरबार लगाया है जनता दरबार के दौरान स्यम योगी ने परियादियों की समस्याओं को भी सुना है और इसके साथ यादिकारियों को ततकाल समधान और जरूरी कारवाई के निर्देश भी दी है तस्पीरे आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं सीम योगी आदतनात ने जनता दरबार लगा कर लोगों की जो भी समस्याओं हैं उन सभी समस्याओं को सुना है हाला कि ये भी देखा जाता है कि सीम योगी आदतनात लकनों और जब वो गोरग पुर भी जाते हैं तो जनता दरबार जरूर लगाते हैं इसे जो आम जंता की समस्या हैं उन सभी समस्या को सुनते हैं और देखा जाता है कि जो जंता दरबार में लोग मौजूद होते हैं जो फर्यादी वहाँ पर मौजूद होते हैं एक एक पास जाकर जो वो अपनी समस्या को लिखे होते हैं उनको पढ़ते हैं उसके बारे में ज खबर लखनु से है राजिकी लोगों को सरकार के विभिन योजनाओं का बहतर ढ़ंग से लाब देने और तैस समय में समस्याओं का समधान करने के लिए CM योगी मुक्मंत्री कमाड सेंटर और डैशबोर्ट का शुफारम करेंगे CM डैशबोर्ट से विभिन विभागों की ओर से नागरिकों को उफलब्द कराई जारे सेवाओं और विभागों की योजनाओं में विभिन स्तरों के अधिकारियों के प्रदर्शन के अधार पर उनकी रैंकिंग जो है वो भी तैय होगी CM योगी आज पहर के बाद गोरखपुर के दोरे पर जाएंगे CM योगी आज बताते चले आपको एनकसी भवन में वेपारियों और सिक्षा विदों के साथ समवाद भी करेंगे और अपना सुझाओ भी देंगे CM योगी आदितनात गोरखपुर पहुचेंगे एनकसी भवन में कारकरम है और सिक्षा विदों के साथ CM योगी आदितनात समवाद भी करेंगे प्यामोदी आज मनकी बात प्रोग्राम के जरही जरीए ही देशवासी से बातचीत करेंगे तो प्यामोदी के मनकी बात की आज एक्सोतीनवा एपबसोड है और बता जारा है सुभाई 11 बजे प्याम मोदी मन की बात करेंगे देश वासियों से हाला कि इस वरान देखा जाता तमाम मुद्वे हैं जिनको लेकर वो चर्चा भी करते हैं